अन्तर राश्ची क्रिकेट परिशद यानि की ICC ने सियुक्त अरब अमिरात यानि की UAE के दो क्रिकेटरों मुहम्मद नाविद और शेमान अन्वरबट के खिलाफ कड़िक कारवाई की है ICC ने दोनों खिलाणियों पर आठ साल का बैन लगा दिया है दोनों खिलाणियों को साल 2019 T20 विश्यकप क्वालिफायर मैच के दोरान फिक्सिंग के मामले में लिप्त पाया गया था UAE के पूर्व कफ्तार नाविद और शिशकम के बल्लेबाश शेमान को आशीशी के एंटी करप्शन टिबुनल दोरा ICC एंटी करप्शन कोर्ट की सहेंदा का उलनंगन करने का दोशी पाया जाने के बाद आठ साल के लिए सभी क्रिकेट पर प्रतिबंद लगा दिया गया है इन प्रतिबंदों को 16 अक्टूबर 2019 से लागू किया जाएगा जब दोनों खिलाडियों को संयुक्त अरब अमिरात में खेले गए ICC प्रोष T20 विशुकप क्वालिफायर 2019 के दोरान मैचों में भेष्टा चार में लिफ्ट पाया गया था इन दोनों खिलाडियों को इसी टेर्णामेंट के दोरान भेष्ट पेशकर्ष के बारे में भेष्टा चार निरोदक एकाय को सुचित नहीं करने का दोशी भी पाया गया इससे पहले भी तेज गिनबाज नावित को 2019 में T10 लिक के दोरान इसी तरेके के उल्लंगन का दोशी पाया गया था आपको बता दे कि दोनों संयुक्त अरब अमिरात के सबसे अनभवी अंतराष्टी क्रिकेटरों में से एक है 41 वर्षी अनवर एक दिवसी और T20 फॉर्मेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाडी है तो वहीं 33 वर्षी नावेद ने सबसे ज़्यादा विकेट चटकाए हैं और वो टीम के पूर्व का तान भी है जाहिर है दोनों के करप्शन मामले में लिफ्थ होने से सयुक्त अरब अमिरात के क्रिकेट को बहुत बड़ा जटका लगा है ऐसे मैं उमीद है कि इन दोनों क्रिकेटरों को मिली सजा से बाकी क्रिकेटर्स और बोड सबक लेंगे और आगे ऐसी गलती करने से बचेंगे झाल